लगता है जैसे कि कोई ऑलरेडी डेड बंदे की बॉडी है, ऐसे देखने से लगता है। So hey everyone this is BeastChemist and आज हम करने वाले हैं यार कर्स्ड मॉलिक्यूल्स की रैंकिंग। तो सबसे पहले आप ये जानना चाह रहे होंगे कि कर्स्ड मॉलिक्यूल होते क्या हैं। कर्स्ड मॉलिक्यूल का मतलब है यार श्रापित मॉलिक्यूल, वो मॉलिक्यूल जिनके स्ट्रक्चर को देख करके हमें दर्द होने लगे। हम जब जेई की केमिस्ट्री के साथ इनको रिलेट करेंगे तो हम बिल्कुल ये पाएँगे कि यार ऐसे स्ट्रक्चर तो यार मॉलिक्यूल की जान निकाल सकते, कैसे मॉलिक्यूल सर्वाइव कर रहा होगा, कैसे श्राप को लेकर के मॉलिक्यूल अपनी जिंदगी जी रहा होगा। तभी इन मॉलिक्यूल को हम कर्स्ड की श्रेणी में रख रहे हैं। कुछ मॉलिक्यूल्स आपके लिए बिल्कुल नए होंगे, कुछ मॉलिक्यूल्स थोड़ा थोड़ा आप जानते होंगे, रिलेटेबल होंगे। एंड यस, रिलेटेबल होना बहुत अच्छी बात है, उससे थोड़ा आप कंफर्टेबल रहोगे, कोई बात नहीं। वैसे तो मैं आपको, अगर आप मान लो जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर आप बीएससी में भी हो, तब भी पर मैं रिलेट करते रहूँगा। अब यार अगर इस इंटरफेस की बात करें तो यहाँ पर मैंने टोटल मॉलिक्यूल्स तो एक जगह, एक जगह पर मैंने अरेंज करके मॉलिक्यूल्स को रख तो दिया है, बट ठीक इसके नीचे अगर आप चलोगे तो आपको दिखाई देगा कि मैंने सेम मॉलिक्यूल्स को नीचे कलेक्ट किया उनके नाम के साथ। होने वाला क्या है कि ये नाम वाला रीजन एक्चुअली आपको हेल्प करेगा उनके नाम को याद रखने में। एंड ऊपर जो भी पार्ट मैंने सेम मॉलिक्यूल्स का जो रखा हुआ वहां से एक्चुअली मैं उठा करके मॉलिक्यूल को ऊपर प्लेटफॉर्म पर लेकर के जाऊंगा। प्लेटफॉर्म क्या चीज़ है मैं जस्ट अभी आपको दिखाता हूँ। स्क्रॉल करके ऊपर चलते हैं एंड ये जो पार्ट है ऊपर में बिल्कुल टॉप में, यहाँ पर से तो मैं मॉलिक्यूल उठाऊंगा, बट ऊपर में टॉप में जो आपको दिखाई दे रहा है वो हमारा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर कि एक्चुअली हम मॉलिक्यूल को जज करेंगे, उसके रैंक हम डिसाइड करेंगे। ये स्टेज शो यहाँ पर होगा एक्चुअली। ऊपर में सात बीकर हैं जिसमें कि एक्चुअली उनको जो पॉइंट्स हम देंगे, जो रैंक देंगे, जो पॉइंट्स देंगे, पॉइंट्स के हिसाब से रैंकिंग होगी। तो जो भी हम उनको पॉइंट्स देने वाले हैं उसके हिसाब से वो चले जाएंगे उस बीकर में जहां पर के जो पॉइंट वो डिजर्व करते होंगे। तो it is going to be totally fun and हम अपने पॉइंट्स लगाएंगे, लॉजिक्स लगाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम यूं ही किसी को भी अक्कड़ बक्कड़ बॉम्बे बो करके किसी मॉलिक्यूल को कहीं भी किसी बीकर में डाल देंगे, ऐसा नहीं करेंगे। So let's get started with this deltic acid. इसका नाम नीचे लिखा हुआ है, मैंने जिस नाम वाले पोर्शन को आपको दिखाया था उसमें अगर आप चलें तो आपको दिखाई देगा कि ये डेल्टिक एसिड है और इसके साथ साथ साइक्लोप्रोपिनॉन है। अब आप अपने जेई के सिलेबस को लगाओ, इस मॉलिक्यूल पर फोकस करो। क्या इस मॉलिक्यूल को देख करके कुछ बात आपको समझ में आ रही है? हमें ये चेक करना है कि कौन कितना श्रापित है। सी, अगर किसी मॉलिक्यूल को मैंने लिखा है, किसी मॉलिक्यूल को अगर मैंने मार्क्स दिए हैं टेन आउट ऑफ टेन, ये आउट ऑफ टेन के स्केल पर हम काम कर रहे हैं, तो अगर हमने टेन दे दिया that means कि भाई जितने मॉलिक्यूल्स हमने लिए थे उनमें सबसे ज्यादा श्रापित वो था। अगर किसी को हमने लेस देन थ्री दिया that means कि हम ये मानकर चल रहे हैं कि इनकी, इनको श्राप कम लग रहा है। और सच में डेल्टिक एसिड को सबसे कम श्राप वाले मॉलिक्यूल्स में मैं रखूंगा यहां पर जो कलेक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स है, because अगर आप कार्बोनाइल पार्ट को आप अगर पोलराइज कर दें तो रिंग एरोमेटाइज हो जाएगी, राइट। एंड ठीक उससे कुछ मिलता जुलता हमारा ये क्रोकोनिक एसिड है। एंड आपने पहले शायद पहली बार नाम सुना होगा क्रोकोनिक एसिड, क्रोकोडाइल टाइप का है, बट यहां पर भी कार्बोनाइल को अगर आप पोलर, अगर आप पोलराइज कर दो ना तो ये रिंग भी एरोमेटाइज हो जाएगी। बस फर्क इतना है कि इस रिंग पर पॉजिटिव चार्ज तीन तीन आ जाएगा। जहां पर डेल्टिक एसिड और साइक्लोप्रोपिनॉन में आप देख रहे थे ना कि एक सिंगल पॉजिटिव चार्ज आ रहा था, यहाँ पर तीन पॉजिटिव चार्ज आ जाएंगे। तो वैसे तो आप डेल्टिक एसिड में देख रहे थे एरोमेटिसिटी आते हुए, यहाँ पर भी आएगी, बट यार पॉजिटिव चार्ज की वजह से मैं इसको ज़्यादा श्रापित मानूंगा और इसीलिए थ्री प्लस वाले बीकर में उठा करके रखूंगा। तो अब आप बताओ, शायद आपको अब इंटरफेस तो समझ में आ रहा होगा ना कैसे मॉलिक्यूल्स को मैं ऊपर वाले कलेक्शन से उठाता हूं, नाम नीचे लिखा हुआ है। अब आप टर्शरी ब्यूटाइल वाले इस मॉलिक्यूल को तो नहीं सोच रहे हो कि मैं इसे जज करने के लिए लेकर के चलूंगा, आ, किसी और मॉलिक्यूल को उठाया जाए, ये नाइट्रो वाला उठाया जाए, मतलब आपकी नज़रों में निगाहों में तो सबसे ज़्यादा मुझे लग रहा है कि यही चल रहा होगा। आप एक काम करना, जैसे जैसे मैं रैंकिंग करते जा रहा हूं ना, कमेंट्स में मुझे बाद में जरूर बताना कि क्या आपने भी ठीक ऐसी रैंकिंग की थी, कितने लोगों की रैंकिंग, कितने लोगों ने दिल से रैंकिंग की थी और उन्होंने भी इसी टाइप का पॉइंट दिया था। वैसे अभी जिस मॉलिक्यूल का डिस्कशन मैं आपसे कर रहा हूं उस मॉलिक्यूल को आप देख रहे होगे कि नीचे मैंने टेक्स्ट के नाम से शो किया हुआ है। क्या आप उसका कंप्लीट नाम पढ़ सकते हो? फोर कॉमा टेन डायानाइट्रो, तो four comma ten dia nitro because दो नाइट्रो लगे हुए हैं एन पर, two comma six comma eight comma twelve tetraoxo, four comma ten dia aza, four और टेन पर डाया एजा लगे हुए, नाइट्रोजन लगा हुआ दिख रहा है आपको, four comma ten dia aza tetracyclo and उसके बाद फिर वो जैसे बायोसाइक्लो में नेमिंग करते थे वैसे डोडेकेन, राइट। तो ये जो मॉलिक्यूल, इस मॉलिक्यूल की कहानी मैं बता दूं, अभी मैं जैसे इस मॉलिक्यूल को इसलिए उठा रहा हूँ क्योंकि मैं सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। Let me see that कि आप कमेंट्स में इसकी रैंकिंग क्या डालते हैं। वैसे मुझे लगता है कि ये सरप्राइज करने वाला है आपको बहुत अच्छे से। ये टेक्स्ट मॉलिक्यूल के बारे में बता दें कि ये बहुत ही जनरल सा एक्सप्लोसिव है। ज़्यादातर जो आप धमाके वगैरह देखते हैं फिल्मों के शूट से लेकर के फिल्मों के सेट पर जो शूट होता है धमाकों का, उनसे लेकर के जनरल एक्सप्लोसिव्स वगैरह में ये यूज़ होने वाला स्पीशीज़ है। देखने में बहुत वियर्ड है, थोड़ा सा कुछ पार्ट तो इसका मेढक के जैसा लग रहा है। कई सारे मॉलिक्यूल मैंने ऐसे रखे हुए हैं जिनको देख करके ऐसा लग रहा होगा ना कि कुछ वियर्ड जैसे कुछ रेप्टाइल टाइप के कुछ हैं, है ना। तो ये मॉलिक्यूल भी वैसा कुछ है और वैसे दिख रहा है, और बेचारा ना तो देखने में सही है और ना ही एक्शन में सही है, बड़ा बदनाम है और बहुत यूजफुल भी है। जनरल एक्सप्लोसिव के रूप में आप इसको देखोगे कि इसका एप्लीकेशन होता है। ओके, नाउ तो चले इस मॉलिक्यूल के बारे में मैंने इतनी बातें की हैं एंड मेरी नज़र में इस मॉलिक्यूल का जो एक्चुअल जो रैंकिंग होनी चाहिए वो एग्जैक्टली टेन में होनी चाहिए। क्यों? वो तुम्हें थोड़ा अभी अचंभित तुम हो रहे होगे, थोड़ा परेशान हो रहे होगे तुम, बट तुमको अभी आगे दिख जाएगा कि क्यों मैं इसको टेन पर डाल रहा हूँ।
ऑब्वियसली रिलेटिव बात है, यहाँ पर मैंने 18 मॉलिक्यूल्स शायद रखे हुए हैं और उसमें से मेरे नज़र में इसको ऊपर इसलिए रखेंगे क्योंकि शक्ल से भी एंड अकल से भी, मतलब जो हरकतें इसकी हैं उसके अकॉर्डिंगली इसको मैं मान के चल रहा हूँ कि श्रापित है बेचारा, सर्वाइव भी नहीं कर पाता। लोग यूज़ भी करते हैं एक्सप्लोसिव के रूप में इसको बहुत, और बड़े जनरल रूप में यूज़ करते हैं, और साथ ही साथ यार कोई देख करके उतना कुछ खास पसंद भी नहीं करता इसको, तो सबसे कर्स्ड में रखा है मैंने। एंड बिंदास आप बाद में सजेशन दे सकते हो कि सर इसको आप टेन में क्यों रख रहे थे, मुझे तो लगा कि किसी और की कैरेक्टरिस्टिक ऐसी है कि किसी और को रख सकते थे टेन में। तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं पहले, <laughs> ठीक है। ओके, सो इस मॉलिक्यूल को टेन ऑन टेन देने के बाद इससे मिलते जुलते ही शक्ल वाले एक और मॉलिक्यूल को उठाया जिसमें कि हर नाइट्रोजन पर नाइट्रो लगा हुआ है। नाम अगर इसका देखें तो it is hexa nitro hexa aza isowoodzitane. तो this is isowoodzitane actually, woodzitane type करोगे गूगल सर्च तो आपको दिख जाएंगे, इससे काफ़ी इसके डेरिवेटिव्स काफ़ी सारे दिख जाएंगे। तो ये जो वुडजिटेन है यार, एक तो वैसे ही स्ट्रक्चर उसका उसी तरह से श्रापित दिख रहा है और साथ साथ नाइट्रो ग्रुप्स भरे पड़े होने का मतलब ये है कि एनी टाइम ऑक्सीजन रिलीज करवाने के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं, इसे भी एक्सप्लोसिव के रूप में यूज़ कर सकते हैं। So it's also going on going inside the beaker of ten. Now ये मॉलिक्यूल, इस मॉलिक्यूल को जरा ध्यान से देखिए। This molecule is cycloparaphenylene, जो कि actually carbon nano tube necklace type structure है, बट यूज बता रहा हूं मैं, ध्यान से सुनिएगा। इसको कहा जाता है smallest possible arm chair of the carbon nano tube. Carbon nano tube के सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट में से एक है और इसको मैं नहीं मानता कि ज्यादा श्रापित है, बट स्टिल श्रापित थोड़ा इसलिए क्योंकि इसकी एरोमेटिसिटी बर्बाद हो सकती है। मैं लेस देन थ्री या थ्री प्लस वाले बीकर में नहीं रखूंगा उसको, फोर्थ वाले बीकर में रखा। Now we have here Dewar benzene. James Dewar ने इस बेंजीन को बनाया था, फार्मूला सी सिक्स एच सिक्स है। पर कुछ लोग सोचते हैं कि जेम्स देवर ने अल्टरनेट दिया था केकुले स्ट्रक्चर का। जी नहीं, जेम्स देवर ने तो सपोर्ट किया था केकुले के बेंजीन वाले स्ट्रक्चर का, ओरिजिनल बेंजीन का, बट फार्मूला इसका भी सी सिक्स एच सिक्स है। एंड यार इसकी बहुत मजेदार बात यह है कि इसकी हाफ लाइफ होती है टू डेज, दो दिन में ये खुद कन्वर्ट हो जाता है ओरिजिनल बेंजीन में। तो बेचारा श्रापित इस मामले में कि एक्चुअल बेंजीन नहीं बन पाता है, तो फोर प्लस में रखा जाए तो बेटर होगा, बट इतना भी श्रापित नहीं है क्योंकि पता ही है कि दो दिन बाद खुद ही कन्वर्ट हो जाता है ये बेंजीन में। Now coming to this ten annulene, इसकी किस्मत बड़ी फूटी हुई है बेचारे की। टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स को देख करके कोई भी सोच सकता है कि यार एरोमेटिक होना चाहिए। अरेंजमेंट जरा देखिएगा, जेईई मेंस और एडवांस दोनों में क्वेश्चन इसे आ चुके हैं, अभी रिसेंटली जेईई मेंस में आए थे। हाइड्रोजन हाइड्रोजन के रिपल्शन की वजह से मॉलिक्यूल एक्चुअली नॉन प्लेनर होता है, जिस वजह से एरोमेटिक नहीं हो पाता है। और क्या बताएं, बहुत श्रापित है इस वजह से। मैंने उसके सारे डिफरेंट डिफरेंट डेरिवेटिव्स, स्ट्रक्चर, इससे भी बोर्ड फॉर्म में दिखा सकते हो आप। जैसे आप साइक्लोऑक्टाटेट्राइन को जानते हो कि बहुत फेमस है और एनसीईआरटी ने भी दिखाया हुआ है कि बोर्ड फॉर्म में होता है। तो उसी टाइप से ये टेन एनुलिन भी है, C O T will be eight annulene and this one is ten annulene. तो यहाँ पर हाइड्रोजन के रिपल्शन की वजह से मॉलिक्यूल नॉन प्लेनर होता है और एरोमेटिसिटी अचीव नहीं कर पाता। So I will put it in six plus वाले बीकर में। देवर बेंजीन से भी ज्यादा कर्स्ड और श्रापित कहलाएगा ये मॉलिक्यूल। नाउ अब किसको चूज किया जाए? हम्म, मुझे लग रहा है यहाँ पर पड़े हुए लैड्रेन भी पड़ा हुआ है, नाइट्रीडो कॉम्प्लेक्स भी पड़ा हुआ है, एंड, uh, यस चलते हैं लैड्रेन की तरफ चलते हैं। सो लैड्रेन मॉलिक्यूल जो है वो सीढ़ियों के जैसा दिखता है, एक्सरसाइज करने वाली सीढ़ी बोलिए, नॉर्मल सीढ़ी बोलिए, इनके नाम पर ना अक्सर क्या होता है बीच में आप देख रहे हो दो लाइंस, तो ये थ्री लैड्रेन है बिकॉज के दो बीच में आपको दिखाई दे रहा होगा, बाउंड्री लाइंस के बजाय बीच में अगर आप फोकस करें तो दो लाइंस हैं, तो two plus one three ladderane है ये। और आप देख रहे हो जैसे हाइड्रोजन एक्सियल और इक्वेटोरियल पोजीशन पे ऐसा लग रहा है जैसे कि वो साइक्लोहेक्सेन की जैसा बेचारा बनने की कोशिश कर रहा था बट बन नहीं पाया, श्राप मिला उसे कि तो साइक्लोहेक्सेन नहीं बन पाएगा, तो इसीलिए <laughs> हम इसे रखेंगे सिक्स प्लस वाली कैटेगरी में। सेवन और नाइन में नहीं रख रहे हैं क्योंकि अभी बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं और रिलेटिव बातें होंगी यार, यहाँ पर तो अट्ठारह मॉलिक्यूल है, सबकी बातें रिलेटिव करने की कोशिश कर रहे हैं। लेट्स मूव ऑन, किस मॉलिक्यूल को उठाया जाए, साइक्लोफेन्स या नाइट्रिडो या फिर टर्शरी ब्यूटाइल वाले को उठाते हैं। चलिए टर्शरी ब्यूटाइल को उठाते हैं। तीन टर्शरी ब्यूटाइल एक मॉलिक्यूल के अंदर, जहां पर एक मॉलिक्यूल काफी होता है, एक टर्शरी ब्यूटाइल काफी होता है डिस्टर्बेंस क्रिएट करने के लिए साइज की वजह से, वहां पर इस मॉलिक्यूल ने तीन तीन टर्शरी ब्यूटाइल को झेला हुआ है, दर्द हम समझ सकते हैं। बट स्टिल मैं इसको रख रहा हूं सिक्स प्लस वाले में, और ये शॉकिंग होगा आपके लिए। <laughs> सो यहाँ पर जरूर बताना कि आपकी, आपकी, आपकी रैंकिंग, आपका परसेंटेज जो है, आपने जो भी मार्क्स दिया था वो मैच किया कि नहीं। बट जो नाइट्रीडो कॉम्प्लेक्स है यार, सैंडविच्ड है जिसमें नाइट्रोजन वाले बॉन्ड्स, उनको मैं रख रहा हूं सेवन प्लस वाले में, बिकॉज वो ज्यादा रिपल्शन फेस कर रहे हैं एज कंपेयर टू सिंपल जो ओरिजिनल मॉलिक्यूल था ट्राई टर्शरी ब्यूटाइल साइक्लोपेंटाडाइन वाले के कॉम्परेटिवली। ये जो सैंडविच वाला है ये ज़्यादा रिपल्शन फेस कर रहा है, छः छः टर्शरी ब्यूटाइल है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर डिफरेंशिएट करना ज़रूरी है। तो एक को मैंने सिक्स प्लस में रखा और एक को सेवन प्लस में रखा। नाउ, अब चलते हैं, इट्स बेटर दैट के जो बचे मॉलिक्यूल उसमें से मैं इसे उठा लूँ, डेका हाइड्रोक्सी वाले को, डेका हाइड्रोक्सी या सो हम दो डेका हाइड्रोक्सी साइक्लोहेक्सेन इसे देख रहे हैं। हम क्या यूजुअली हमारे अपने कॉन्सेप्ट्स में, जेई के कॉन्सेप्ट में हमने क्या देखा हुआ है कि कार्बोनाइल पार्ट जो होता है, कार्बन जो होता है उस पर दो ओ एच अनस्टेबल होते हैं, यहाँ तो हर कार्बन पर ओ एच डाला हुआ है। But still I am keeping it in seven plus वाले बीकर में, बिकॉज यार नाइन प्लस वाले के लिए काफ़ी सारे मॉलिक्यूल्स हैं अभी, एंड रिलेटिवली देखो दुख दर्द तो है, और सेवन प्लस इज वेरी स्टैंडर्ड श्रापित बीकर, श्रापित बीकर, बहुत ही स्टैंडर्ड और श्रापित बीकर मैं मानूंगा सेवन प्लस को। नाइन और टेन वाले तो खैर सोचने ही नहीं, वो सबसे ज्यादा वाले हैं। तो सेवन प्लस में रखा है डोडेका हाइड्रोक्सी वाले को। नाउ चले तो अभी एक बचा कौन कौन सा स्पेसीज है, आई थिंक ये नाइट्रो वाले का हिसाब किताब पहले कर लेते हैं, इन दोनों को उठाते हैं, ये जो नाइट्रो वाले हैं, है ना, क्यूबेन है और सारे क्यूबेन के सारे कार्बन पर नाइट्रो लगे हुए हैं, और बेंजीन डेरिवेटिव्स है नाइट्रोजन का, देख रहे हो कि कार्बन नाइट्रोजन अल्टरनेट में, और उसके साथ साथ हर कार्बन हर कार्बन पर ट्राया नाइट्रो पार्ट लगाया हुआ है। आप चाहो तो नाम देख सकते हो सबके। यहाँ पर let me show the name two four six tris trinitromethyl one three five triazine then octanitrocubane और hexa nitro hexa aza tricyclododecane di one ये इसके लिए डाई वन इसलिए क्योंकि यहाँ पर दो कीटोन है इस वाले मॉलिक्यूल में राइट ओके सो अगर हम इन तीनों का कंपेयर करो, हमें दिख रहा है नाइट्रो पार्ट भरा पड़ा हुआ है। नाइट्रो पार्ट जहाँ कहीं पर भी भरा पड़ा हुआ है राइट फ्रॉम देखो पिक्रिक एसिड ट्राइनाइट्रोफिनॉल वाले केस को उठा ले हम तो हर वो जगह जहाँ पर नाइट्रो पार्ट भरा पड़ा हुआ रहता है, वो एक अच्छा सोर्स होता है वो मॉलिक्यूल ऑक्सीजन का। दैट मीन्स के एक एक अच्छे एक्सप्लोसिव के रूप में हम उसे यूज़ कर सकते हैं depending upon conditions also but अगर इन सब में बातचीत की जाए यार तो कार्बन हर कार्बन को श्राप दिया गया है, हर कार्बन पर नाइट्रो पार्ट डाला गया है। बेंजीन रिंग में तीन कार्बन थे जहाँ पर हर कार्बन पर ट्राया नाइट्रो पार्ट डाला गया है। तो मैं इसे ज़्यादा श्रापित मानूँगा और सीधे टेन वाले बीकर में डालूँगा। बचे ये क्यूबेन ऑक्टानाइट्रोक्यूबेन और ले। तो इनमें एक बात यह है कि रिंग्स ज़्यादा हैं या रिंग बड़ी हैं बट स्टिल चूँकि नाइट्रो पार्ट्स बहुत ज़्यादा हैं तो मैं या तो नाइन या टेन में रख सकता हूँ एंड इट्स बेटर दैट कि मैं इसको नाइन प्लस में रखूँ। बिकॉज़ ऑब्वियसली वो टर्शरी ब्यूटाइल वाली बात नहीं है, या स्ट्रक्चर में वो ब्रिजिंग पार्ट या फिर थ्री पार्ट या श्रापित स्ट्रक्चर जैसी बात टेन में मैं बोलूँगा नाइन से डिफरेंट ही होना चाहिए। तो अगर नाइन और टेन में अगर मैं, मैं कुछ डिफरेंट मानता हूँ तो वो स्ट्रक्चरल डिफरेंस होना चाहिए। और देखो टेन में मैंने जिन सबको रखा है उन सबको देख करके तुम खुद भी समझ सकते हो कि वो डिजर्व करते हैं कि उनको टेन मिले। नाइट्रो पार्ट तो है ही है, स्ट्रक्चर भी उनके जो है वो बहुत श्रापित लगते हैं देखने में। अब जो बचे हैं वो है साइक्लोफेन्स एंड कार्बोरेन। तो मैं साइक्लोफेन और कार्बोरेन के बारे में यही बोलूँगा कि देखो फेन्स जो होते हैं वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के सबसे कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है। तुम फेन अगर सर्च मारोगे ना तुम्हें दिख जाएगा, यही बातें लिखी हुई दिखाई देंगी कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के सबसे कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर्स फेन्स कहलाते हैं। और वो तुम्हें देख करके तो पता चल ही रहा है, बट मैं वैसे कार्बोरेन के बारे में बोल दूं कि कार्बोरेन जो है वो एक बहुत मज़ेदार, बहुत ही मज़ेदार मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग स्ट्रक्चर है, बहुत ही अच्छे हीट रेजिस्टेंट पॉलीमर्स के रूप में उनको जाना जाता है। तो इस मामले में वो श्रापित नहीं है कि वो विस्फोटक हैं, हीट रेजिस्टेंट होते हैं वैसे, एंड खुद भी उनका जो मेल्टिंग पॉइंट वगैरह जो है काफ़ी हाई होता है, 320 डिग्री सेल्सियस के ऊपर ही मेल्ट करते हैं ये। सो ऑर्गेनोबोरेन कंपाउंड है, ऑर्गेनोबोरोन बोला जाए तो अच्छा होगा, ऑर्गेनोबोरोन कंपाउंड है ये, और ये ऑर्गेनोबोरोन कंपाउंड हाईली हीट रेजिस्टेंट होते हैं एंड स्ट्रक्चर में इनके दो ही कार्बन है। कार्बन की पोजीशन चेंज होते रह सकती है, जिस वजह से ऑर्थोमेटा पैरा आइसोमर बनते हैं इनके। बट कर सकते हो, बट मैं नाइन प्लस वाले में रखूंगा इसे, टेन में नहीं रखूंगा, बिकॉज टेन वाले की कैरेक्टरिस्टिक अभी तक आप समझ चुके हो। And this is the first time कि मैं आपके सामने ऐसी रैंकिंग कर रहा हूं, तो अभी टेन वालों को पहले भर दिया मैंने, सो दैट कि आपको भी रैंकिंग सिस्टम समझ में आ जाए। आगे हम और मजे लेंगे। बट देखो, मैं बोरेन्स को भी रखूंगा नाइन प्लस के बीकर में, टेन में नहीं डालूंगा, बिकॉज टेन वालों में एक्सप्लोसिव साथ साथ श्रापित स्ट्रक्चर दोनों चीजें थी, राइट। वो बेचारे सर्वाइव भी नहीं कर सकते हैं, एक्सप्लोसिव होते हैं। एंड अब हमारे पास इन सब के बाद लास्ट में बचा है ट्राइएसिटोन ट्राइपेरोक्साइड। अब हमारे पास लास्ट में बचा है ट्राइएसिटोन ट्राइपेरोक्साइड, एंड यकीन मानो ये बहुत बहुत खतरनाक स्पेशीज है इस मामले में कि सुसाइड बॉम्बर्स इसे ही यूज करते हैं। एंड स्पेशली, अ, जो लंदन बम धमाका था या फिर इस तरह के जो भी होते हैं फेमस यार, अक्सर, अ, ये मॉलिक्यूल यूज होता है। इनफैक्ट ये मॉलिक्यूल जिस तरह से बना हुआ है, देखो लगता है जैसे कि कोई ऑलरेडी डेड बंदे की बॉडी है, ऐसे देखने से लगता है। एंड ऑब्वियसली यार इस मॉलिक्यूल के अंदर की प्रॉपर्टी मैंने बताई, पेरोक्साइड है और काफ़ी एक्सप्लोसिव पेरोक्साइड है, सुसाइड बॉम्बिंग के लिए यूज़ होता है। एंड स्ट्रक्चर को मैंने मैच भी कराया कि वो डेड बॉडी से मैच करती है, तो obviously this is going to be ten on ten. तो आई होप दैट बहुत मजा आएगा। थैंक यू सो मच। इस रैंकिंग के बाद कर्स्ड मॉलिक्यूल जैसा वैसा कुछ होता नहीं, बट हमने मज़े लिए काफ़ी और हमने इस तरह से इनके शराब को डिस्कस किया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह से। Bye, take care.